अस्सलामुअलैकुम। Qurbani का गोश्त जिसके अंदर एक अलग सी स्मेल आती है, जिसे बच्चे खाने के लिए कतराते हैं, उसको किस तरह से साफ़ किया जाता है वो तरीका मैं आप लोगों को बता रही हूँ। तो सबसे पहले गोश्त को अच्छी तरह से धो लेते हैं, उसके बाद आटा इस पर लगा लेते हैं। आधा कप आटा मैंने लगा लिया है, ये गेहूं का आटा है, आप कोई भी आटा इस पर लगा सकते हो, बेसन लगा सकते हो। तो आटा लगाने के बाद इसमें एक चम्मच सिरका मिला रही हूँ, विनेगर। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप एक लीमू का रस इस पर निचोड़ कर इसमें डाल लें और अच्छी तरह से मसल मसल कर इस पर लगा लें आटा और विनेगर। इससे क्या होगा, इसके अंदर की तमाम जो स्मेल है वो सारी बिसान जो होती है वो वो निकल जाएगी। और इसको हम क्या करते हैं, अभी आटा लगाने के बाद इसको ढक्कन लगाकर एक घंटे के लिए साइड में रख देते हैं। अब एक घंटे के बाद इसे देख लेते हैं। ये देखें फ्रेंड्स, इसके अंदर खून वगैरह सब साइड से निकल रहा है। तो ऐसा करने से इसके अंदर की सारी इम्प्योरिटीज़ होती है वो सब कुछ निकल जाती है, उसकी स्मेल निकल जाती है। अब इसको क्या करते हैं, बहुत अच्छी तरह से मसल मसल कर धोते हैं। ये देखें कितना फ्रेश ये मटन हो गया है। ऐसा करने से ये तरीका आप ज़रूर करके देखें। और तो ऐसा करने से क्या होता है, सारी इसके अंदर की गंदगी भी निकल जाएगी, बाल वगैरह सब निकल जाएंगे और एकदम फ्रेश हमारा मटन हो जाएगा। सब कुछ इसमें से इसकी बू वगैरह निकल जाएगी। अब क्या करते हैं, धोने के बाद पाँच से छः बार पहले तो मैंने इसे धो लिया है। अब इसके बाद तीन से चार लहसुन की कलियां लेते हैं और उसके अंदर मिला लेते हैं। लहसुन की स्मेल से जो है बाकी की जो कसर बची हुई है वो भी निकल जाएगी। अब इसमें हल्का सा नमक डाल लेते हैं, आधा चम्मच। अब नमक और लहसुन को भी फिर अच्छी तरह से गोश्त के ऊपर मसल मसल कर इसको अभी क्या करना है, पंद्रह मिनट के लिए फिर इस अलग से रख देना है ढक्कन लगाकर। ऐसा करने से इसके अंदर की सारी स्मेल निकल जाएगी और गोश्त खाने के काबिल हो जाएगा। Thanks for watching.